इस वीडियो के अंतर करते हैं अगर डिजीज हो गई तो आपन किस परकार से उसको चांट्रोल कर सकते हैं उसको नियंतरन रोख सकते हैं तो इस प्रकार इन सभी बाते इनका देना पर इस वीडियो में करेंगे तो लेटल लेफ और विंजल है वो किसके दौर होता है फाइटो प्लाज्मा यह बेक्टिरिया तो यह किसके दौरा होगा फाइटो प्लाज्मा के दौरा जैसे अपने इसे पहले जो वीडियो उसमें आपने पड़ा था लूसमाट ओफ वीट अस्टेल हो फंगस है उसके दौरा यह सीटर्स के इंकर डिजीज है जो सीटर्स व्रैटी जो प्लांट है उ इसके दौरा तो फाइटो लाज्मा के दौरा इसके अपन सिम्टम्स देखते हैं कहां दिखाई दे गई तो अगर पातियों की साइज क्या हो जाएगी जो प्लांट है उसमें जो पादा पर उसकी जो लीव्स हैं वो साइज में छोटी हो जाएगा यलोविंग और फिला प इसके दौरा यदी प्लांट जो ब्रिंजल है उसमें लिटल लिव्स हो गई है लिटल लिव वो ब्रिंजल डिजीज में क्या होगा पतियों घाकार वो छोटा हो जाएगा पतियों कलर वो पीला पन हो जाएगा और उनके अंदर जो फलूत पादन की जो खस्वंता है के पेस्टी हो नहीं हो यानि कि किसी प्रकार का फलूत पादन नहीं होगा लिटल लिव डिजीज की वजाए से और अपने इसके अगर डिटियाद में अपने सिंटम्स देखें तो कुछ इस प्रकार क्या हो जो कि इन्फेक्टेट फ् प्रकार की जो खस्वंता है उसकी तुला में छोटी होंगी शोट होंगी और वो एक सई सेप में नहीं होंगी उसमें कलर है वो यलो क्योंकि उसके अंदर क्लोरोफिल जो कंटेंट हो वो कम हो जाएगा प्लांट ओप थोर्णी वारतिज बिकेम समूथ थेर्ट फोरं जनुके दर काट्य होते है रूजमें वो काटी में रहेंगी एक्दम समूथली हो जाएगी हो इसका दूसरा डिजिर का जो नाम है, जाड़ू की जैसे आकरती हो जाएगी। इसका जाड़ू नाम इसका जाड़ू की जाड़ू। कि हेल्थी प्लांट के तुनला में जो डिजीज को अगर इंफेक्टेट जो प्लांट है उसमें कैसे हो जाएगी है कि वह सी अपेर्श है निकि विचिज व्रूम जिसको का बनान देते हैं और उसका जो फर्टाइल पार्ट है वो फर्टाइल नहीं रहे निकि इस्टेरल हो जाएगा वो ब्लांट इसका हॉस्ट के अगर बात करें तो लिटल लिफ और ब्रिंझल यानि किया है 我 Kayla driger to प्रमुके ता जो पिरली पार्ट हो लीफ और उसके बाद में धिरे दे प्लांट में फेleist तो इस्टेराइल हो जाएगो plant the symptoms are caused by bacteria like parasites called phytoplasma the plant to plant transmission is mostly through the bacteria they say phytoplasma perjee the plant to plant transmission is mostly through insect vectors different species of leafhopper especially hasimona's phycetes it can affect plant in all growth stages growth stages that changes in plant इसके दोर्हा जो पाधप की जो भी ग्रॉथ स्टेज वो फ़ीं को सबी इक रुझ पाधप गया से प्रावटर रहेंगे विस दोर्ह जितनी भी जो पाधप हैं बहा गया पाधप की जो ग्रॉथ की अवस्ते हैं उस अभी इस के दोरा प्रभावित रहें अभी इस डिजीज के अपन कंट्रोल गया सकते हैं उसके अंदर उन ख़तम करने वाले जो होती है तो वो क्या होंगा उनके दोरा प्रभावित इनका बाइलोजिकल कंट्रोल कर सकते हैं क्योंकि वह एज़े प्रिड़र्फ के रूप में काम करते हैं वह इनको नस्ट कर देंगे जिसे डिजीज यह आगे फैलने में कम फैलेगे यह तो यह बाइलोजिकल कंट्रोल के रूप में अपन इस प्रकार जो कीट है जिनकी विदा से अपन जो डिजीज अब फैल रही हो उसको अगर अपन नस्ट कर दें मार दें तो वो डिजीज यह फिर आगे नहीं फैलेगी तो यह तो हो गया इस डिजीज का बाइलोजिकल कंट्रोल अब कर बात करें अपन दूसरा जो स्टेप इसके दौरा अपन कंट्रोल कर सकते डिजीज वो है केमिकल कंट्रोल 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 विद बाइलिजिगल ट्रीटमेंट इफ अविलेबल इमिडा क्लो फ्रीट साइपर मेथरी एंड डिमेथो इस तो सप्रेस इंसेक्ट वेक्टार्स जो कीट वाक है जिनके दौरा एक जो इंफेक्टेट बलांट है उससे जो बीमारी है वो दूसरे हेल्थी प्लांट में फ्ल कर दें तो क्या होगा कि डिजी जब वो आगे नहीं फेलेगी तो इस परकार बाइलोजिकल कंट्रोल के साथ साथ लेकिन अगर बाइलोजिकल कंट्रोल के साथ साथ ही अगर केमिकल कंट्रोल करें तो दोनूं हैं वो ज़्यादा परवावसालियों है तो इस परकार से कुछ क्यमिकल्स है जिनका योध करके भी जो इंसेक्ट वेक्टर जो इंसेक्टी सब्सक्राइब, इभ खत्याएं, जो इंसेक्ट वाक्टर उनकी अगर अपन, रोक दे तो यह जो प्लान डिजीज अशाए. इसको अपन, कंञ्ट्रोल कर सकते हैं. इसके लाँ कुछ preventive मेजर हैं जिनके द्वारा भी अपन डिजी कंट्रोल कर सकते हैं अवर्ड कल्टिवेटिंग अल्टिवेटिंग अल्टिनेटिव होस्ट प्लांट लाइक चिली पेपर प्रोवाइड एडिक्यूट इस्पेस वाइल प्लांटिंग आइडली 92 75 cm निकी बीच में जगे होनी चे पीक सीजन तो पीक सीजन के अंदर जो जिन में कीटों की जो पीक सीजन होती है अगर उसमें अपन बवाइ कर रहे तो वो ज्यादा काता हो कि रेगुलरी मोनिटर दे फिल्ट फोर साइन्स और लिफ उपन इन्फेक्शन एंसर इस डिजीज प्री रिमोड देस्ट एं डेस अपने को लख्शन दिखाई दे रहा है कि इनके अंदर ये डिजीज हो सकती है कि अपने को लग रहा हो चुकई है उसमें तो अपन उस प्लांट को उखार गर उसको डिस्टोय नस्ट कर देंगे जिससे डिजीज़ पो उससे और आगे नहीं फेले तो ये कुछ उपाय झाल झाल